जैहिन गूर्मारिंग थूर्डेंट्स, टुड़ी वी अरका हूरम भालिच वी मुझेटलिवा, कि वीटाथी, गताय करती है, मैंने चूर्टेंग है तुड़ी बालिफितव, जह करी थ इंपालिफित, ऑफ़के क्या का जाता है इनको पॉरिफेरा में रखा जाता है ठीक है तो लुको सोलेनिया इस दा वन अफ दा सिंपलेस्ट स्पॉंज सबसे पहले इसका क्लासिफिकेशन देखिए कि लुको इसमें लुको सोलेनिया का क्लासिफिकेशन है फाइलम पॉरिफेरा का अनिमल है क्लास कलके जिल्की कीज करें खौंब से शूरी तेविंप बीदली के उसह कमिंदा घौसञाई को बाउनल च्भींहार definitive प्रिमील या क्षब हो उसे को इस नंदी ध्यान जाता है टो यह जता है यह डिखांवी इर आन आपको हम पुर państwo आपकराय कहाई रहता है structure एक और इसकी पूरी colony जो है अपन को दिखाई रेख कि इसका जो यह बेसल पार्ट होता है यह जो नीचे ट्यूब लाइक structure के रूपर प्रेजेंट होता है यह और इसकी यह क्या कहलता है यह पार्ट जो होता है इसका और इसमें पूरी जो irregular horizontal tubes होती है इसके बेस जिसका जो बेस होता है by irregular horizontal tubes के दोरा जो है वो अटेच सबसेटम से अटेच रहता है ठीक है इसकी बाड़ी पर minute pores प्रेजेंट होते हैं और यह पोर्स जो होते हैं किस में खुलते हैं एक cavity में खुलते हैं central cavity और that is called sponjo seal ओके अब next astrology, astrology में इसकी जो body होती है body wall two cellular layers की बनी भी होती है outer layer जो होती है पनाकोडाम कराती है inner layer जो होती है coinoderm होती है और इन दोनों के बीच में इसमें meson kind की layer जो होती है इसके बीच में present होती है तो first is the panacoderm, panacoderm जो होती है outer covering of the body okay embryonic actoderm से ये develop होती है और इसमें जो cells होती है panacoside cells इसके अंदर present होती है और ये single layer की बनी भी होती है ठीक है अब इसके बाद देखिए कि इसके बाद second जो होती है इसमें inner layer जो होती है क्या क्या क्यलाथी है coinocyte coinoderm, sorry coinoderm क्यलाती है coinoderm जो होती है इसमें especially internally lined by quynoderm जोंण लेत, it forms single layer ये single layer की बनीभी होती है ये भी single layer के बनीभी होती है और इसमें ка Herausforder म askidsिया Embryonic Endoderm से development होती है वो किसे पनेकोडर्म किसे डवलाप हो रही थी एक्टोडर्म से ठेक है और यह किसे डवलाप होती है एम्डियोनिक एंडोडर्म से इसका डवलापमेंट होता है इसमें special type की cells जो होती है इसके अंदर present होती है और these cells are called coinocytes समझ में आ गया इसमें nucleus food vacuels जो होते है इसके अंदर present होते है अब इसमें देखिए next mesenchyme जो present होती है यह intermediate होती है non cellular layer होती है और दोनों layers के बीच में कौन कौन सी दोनों layers? penacoderm and second layer कौन सी बताईती है भी आपको? coinoderm के दोनों के बीच में मिर्जनकाइम present होती है मिर्जनकाइम जो होती है इसमें specules, cells यह सब इसके अंदर present होती है और इसके जो specules होते है रहा वो एक तरह से क्या करते है इसका? endoskeleton का formation करते है यह ठीक है? कि इसके endoskeleton का formation करते है इसमें special type के cells, amoevoid cells जो होती है इसके अंदर present होती है अब यह amoevoid cells जो होती है वो कई important functions जो होती है इसके अंदर करती है और इनके function के according जो होती है यह different type के cells जो होती है इनके अंदर पाई जाती है अब देखिए कौन-कौन सी amoebite cells जो होती है इनके अंदर present होती है इसमें देखिए सबसे पहले तो क्या होता है इनमें archeocytes कि archeocytes जो cells होती है ये cells जो होती है इनकी जो germ cells होती है उनका formation जो होता है archeocytes के दोरा ही कियाता है इनमें pseudopodia जो हुते है small होते है और इनमें nucleus जो होता है बढ़ा होता है और RNA भी इनके अंदर present होता है और इनको ambionic reserve cell के नाम से भी इनको जाना जाता है जोती है heck daily job cells होती है इनके अदर ब Requ는데요 ुकुरिंब को Bose स्टोड करने का करती हूं इसके बाद इनमें Baptist Sclero 겉ल्स करता है वह दा थे चैनल करता है थे सबीस्ट करने हम औन फॉर्मिशन करता है करता है कार्बोनेट खेरी onम defence करते है मैयो साइट और प्रजेंट 2 जिए ग्लैन सेल्स प्रेजेंट होती है, जो कि म्यूकस का सिक्रिशन करती है, ट्रॉफोसाइट सेल्स प्रेजेंट होती है, जिनको नर्स सेल्स भी कहा जाता है, और ये नुट्रिशन से रिलेटेट होती है, ठीक है, सब्ज में आगया आपको, अब इसके बाद देखिए, नेक्स इसके अंदर है, कैनाल सिस्टम की लुकोसोनेलिया जो है, इसमें सबसे सिंपल टाइप का कैनाल सिस्टम जो है, इसके अंदर पाया जाता है, और वो क्या कराता है, एसकन कैनाल सिस्टम, जो होता है, सबसे सिंपल टाइप का कैनाल सिस्टम, इसमें प्रेजेंट होता है, ठ इससे पहले आपकस याद होगा,ापने एस पॉंच पढ़ा था इस में आपको याद होगा अपने देखा था स्ट्रकचर स्क्रपार किनाल सSYSTEM आउटर साइट से वाटर ऑटर करता है किस्के जरा अस्टिया के दौरा रॉर्टर एंटर करता है फिये औस्टिया इसमें इंकरन केनाल या स्पॉंजो सील जो होती है इसकी कैवेटी सेंट्रल कैवेटी में जाते हैं सेंट्रल कैवेटी जो होती है उसमें से वाटर जो होता है औसकी लम के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है आउटसाइड पर इसको निकाल दिया जाता है यह देखिए इसका structure जो है आपको यहाँ पर आपको इसका structure जो है दिखाई दे रहा है इस प्रकार से ठीक है और इसका जो canal system है सबी तरफ करके कि इसके nutrition से भी related होता है इसके excretion से भी related होता है और इसके respiration से भी related होता है कि जितने भी function होता है इसके वो सब क्यों करते हैं इस इसके किनाल सीस्टम के दवरा ही उनको कड्रूल किया जाता है कि देखे इसमें डिए इसमें आपको धीखा रही है पोर्स और स्कुर्स कूण चवसिधा है यहां से बाते नोट से म के इंतर करता है सैंनीटे करता है जा आपको उसल फोर इस वाटर साथ क enorm निकाल डिया साथ के साने के इसका केनल सिस्टम होता है उसमें वाटर के अंदर बाड़ी के उ ts फूर्डे क्नियूटर करें बाड़ीकर नियूटिसन वाटर म से नियूटरर करें स्रैय के लिए तो उस food material को क्या करता है यह ले लेते हैं, oxygen भी आती है, तो respiration, oxygen को diffusion के द्वारा तो क्या कर लिया जाता है, ले लिया जाता है उस water current में से, और उसमें carbon dioxide को छोड़ दिया जाता है, तो इसका जो water current, जो इसके through canal system के through आ रहा है, वो excretion, respiration, reproduction, nutrition, सभी में help करता है, अब इसके सबसे पहले देखिए इसके अंदर नहीं पाया जाता है, क्योंकि अभी अपने देख पड़ा था कि लुक्यो सुरेनिया कैसा animal है, सिसाईल एनिमल है, एक ही जगह पर रहता है, इसलिए इसमें लोको मोशन नहीं होता है, सेकेंड देखिए इसमें digestion जो होता है, कि food of these animals are plankton, जो microscopic plants, animals या organic matter जो होता है उनको ये अपने food के रूप में लेता है, ठीक है, तो food जो होता है, किसके दारा कॉइनोसाइज जो cells होती है, उनके दारा food को क्या कर लिया जाता है, इंजस्ट कर लिया जाता है, ठीक है, फिर उसके बाद उसको food vacuum के रूप में form, ये cells जो होती है, food vacuum का formation करती है, फिर यहां से food vacuum जो होती है, amoebocytes जो cells होती है, उनको दे दिया जाता है, mostly food का digestion जो होता है, वो amoebocytes जो cells होती है, उनके द्वारा किया जाता है, और वहीं पर इसमें enzymes, lipase है, trypsin है, pepsin है, ranin है, ये सब enzymes जो होते हैं, इसके उपर secret कियाते हैं, और ये इसक food होता है, उसको glycosin, glycoprotein ये lipoprotein जो है, इसके रूप में इसको स्टोर कर लिया जाता है, next is the respiration, respiration जो होता है इनमें, जो any sponge होते हैं, उनमें respiration किसके दोरा होता है, by diffusion, जो water current एंटर कर दी है, तो उसके साथ oxygen पी एंटर कर दी है, तो उस oxygen को लें जाता है, carbon dioxide को उसमें water current के साथ बहाँ निकाल दिया जाता है, next is excretion, excretion में भी होता है, कि जो भी metabolic waste stage जो होते हैं, वो general body surface के दोरा, जो diffusion के दोरा, उनको body से बहाँ निकाल दिया जाता है, osculum के दोरा, उनको बहाँ निकाल दिया जाता है, next is the reproduction, reproduction जो होता है इसमें, asexual and sexual दोनों टाइप का reproduction जो है इसके अंदर पाया जाता है एसेक्शनल रिप्रोडक्शन जो होता है ब्रांचिंग और बर्डिंग के दोरा इसमें किया जाता है बर्डिंग जानते हैं आप जिसको अपन क्या कहता है मुकुलन कहते हैं कि किस प्रकार से क्या जाता है कि देखिए इसमें सबसे पहले इसके जो यह है इस्टोलन यह बॉडी का जो पार्ट सबस्टेटम से लगा हुआ होता है बेसल पार्ट उसको क्या कहता है अपन इस्टोलन तो इस्टोलन से क्या होता है एक बर्ड जो है इसके इंदा फॉर्म होती है यह बर्ड जो होती है दी होने के बाद एक न्यू इंडिज्वेल को यह फॉर्म कर लेती है ठीक है सन में आ गया इसी प्रकार से देखिए कि इसमें जो ब्रांच है यह कैसे रीजेनरेशन की स्पॉंज जो है इसमें लुकोसोलेनिया में रीजेनरेशन की कैपसिटी जो होती है इसके अंदर पाई जात है ठीक है सन में आ गया तो इसी प्रकार से इसमें क्या होता है कि इसमें जैसे कॉलोनी से क्या होता है कि जैसे कॉलोनी का कोई पार्ट तूटकर अलग हो गया इस्पॉंज का कोई पार्ट तूटकर अलग हो गया ठीक है तो वह पार्ट क्या करता है कि एक नए स्लेंडर वा को सोने लिए जो है दूनों, male gamit कान से होते है, sperm and female gamit ovum, तो दूनों का formation जो होता है, एक ही sponge के अंदर होता है, ठीक है, सर्ण में आ गया, तो इस तरह से कैसे animal हो गया, यह हर mephrodite animals जो हो गया, अब इसमें देखिए, कि दूनों में male और female में gamit का formation हो गया, sperm and ovum में fertilization हुआ, after fertilization इसमें development start होता ह ठीक है, fertilization के बाद इसमें gyagod का development होता है, gyagod कैसा होता है, इसका liploid gyagod जो होता है, इसके अंदर पाया जाता है, फिर gyagod में क्या होता है, after fertilization क्या होता है, cleavage, cleavage start होता है, cleavage कैसा होता है, इसमें equal holoblastic cleavage पायाता है, फिर cleavage के बाद क्या formation होता है, blastula का formation होता है, blast जो ब्लास्टोला प्रेजन्ट होता है, ठीक है, दो प्रकार के ब्लास्टोमियर फॉर्म होता है, माइक्रोमियर और मैक्रोमियर उनके बीच में कैवेटी होती है, ब्लास्टो सील उसके अंदर पाई जाती है, ठीक है, इसमें टू टैप्स के सेल्स जो होती है, इसके अंदर flagellated cells इसके अंदर पाई जाती है उसके बाद इसमें larval का formation होता है कि larva जैसे यह आगे development होता है न इसमें तो flagellated cells उलती है after entering lose their flagella ठीक है कि cavity का formation होता है ठीक है gastrula का formation होता है फिर इसमें gastrula कौन सा? parent kymula या stereoglastrula के अंदर पाया जाता है फिर यह parent kymula जो larval stage होती है इसकी इसमें यह freely क्या करता है swim करता है और किसी भी attached by the anterior pole and develop into a flat plate with a irregular outline इसमें में आगया फिर इसकी amoebite cells जो होती है वो क्या करती है from interior migrate outwards interior से migrate का करें outwards बाहर की तरफ करती है panachoderm का formation करती है mesen का inflagellated cells जो होती है convert into coinocyte और sponge और silk cavity जो होती है इसके अंदर डवलप हो जाती है और specules are secreted and epidermis develop several australia और after few days larva is converted into adult ascanoid sponge में वो change हो जाता है ठीक है students यह देखिए यह आपके हिंदी की pdf है बिटा निंदी में notes है यह आपके chapter जो है leucosolania complete हो गया है ok के पूली कि टेए लो से देट, कि खूली टुली कि ए धूली कि हमे भी लेक।